हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक टो मैं चैनल सिजलिंग प्लेट विद फाकरी तो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं यह मज़दार सी डिश यह देखिए हमारा सिजलर चुकन कितना यम्मी दिख रहा है बहुती मज़दार सा फ्रेंट्स खुश्बू तो बहुती अच्छी आ घर में यह शादियों वाला सिजलर और देखिए इसके जो चिकन है कितना यम्मी सा हो चुका है और इसके वेजिटिबल्स भी अच्छे से गल चुके हैं बहुती बढ़िया सा बना है फ्रेंट्स खुश्बू बहुती अच्छी आ रही है मताब देखने के बाद में रुकन चमच भरके मैदा ले रही हूं थोड़ा सा नमक लिए और यह दो चमच भरके में अरा रोट लूँगी यह देखिए मैंने दोनों चीजों को ले लिया है दो दो चमच लाल मिर्ची का पॉडर लिया है एक चमच आदा चमच हल्दी पॉडर एक चमच धनिया पॉडर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसका अच्छा सा पतला सा बैटर तायार कर लेंगे और इसमे पानी हम हिसाप से थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे एक साथ नहीं डालना है यह देखिए इतना गाड़ा हमको रखना है अब हम इसमें आड करेंगे चिकन के मैंने बहुत चोट चिकन डालेंगे और गैस को या इंडेक्शन को आप इस पर भी पकाए उसको स्लो रखना है मीडियम आज पर फ्राइ करना है ज्यादा तेल एक तम गरम नहीं होना चाहिए वरना यह बाहर से जल जाएंगे लेकिन अंदर से पक नहीं पाएंगे और हमको चाहिए कि यह अंदर से प्रिस्पी हो और बाहर से भी तो हम इसको पल्टी कर देंगे देखे चिकन में नयके करके डालेंगे इसलिए सारे चिकन अलग है बिल्कुल एक दुसरे में चिपके हैं कितने अच्छे से हमारी चिकन की बोटी तयार हो चुकी है बड़ी आसी चिकन पॉपकॉन जैसे चोटे-चोटे हमको इसी तरह से बना लेनी है सारे हम तयार कर लेंगे और एक कडाई में हम तेल डालेंगे और उसमें बारिक कुटावा अद्रक डालेंगे यह देखिए अद्रको थोड़ा सा हम भूल लेंगे और अब इसमें अड़ करेंगे हम चटनी शेजवान सॉस और फ्रेंड जैसे हम इसमें शेजवान सॉस डालेंगे न उसी वक्त हम जल्दी से इसमें थोड़ा सा पाई डालेंगे यह देखे इस तरीके से वरना जो यह चटनी है वो उड़ने लगती है क्योंकि तेल गरम होता है तो बहुत जादा धुआ हो जाता है और अब हम इसमें डालेंगे एक चमज वेनेगर यह हो गया हमारा वेनेगर एक चमज सोया सॉस डालेंगे अगर हमें सोया सॉस कम लगा तो हम बाद में फिर से आड़ कर सकते हैं और यह देखे एक चमज भरके हम डालेंगे टमैटो कैचप इसको बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे और स्लो रखेंगे गैस को एकदम इसे मैंने बारिक बारिक लंबी लंबी पत्ता गोबी काटके डा और इसको एक मिट लके हम वेजिटबल्स को अच्छे से पकाएंगे क्योंकि यह बड़ी बड़ी वेजिटबल्स है तो यह अच्छे से गल जाने चाहिए इस तरीके से अब हम इसमें एड़ करेंगे एक चमज शहद क्योंकि हमारी स्वीटनेस किल भी कुछ चाहिए की दो को मेरे चोटा-चोटा काट लिया है इसको हम लास्ट में डालेंगे क्योंकि जल्दी गल जाता है तो इसको देखें मिक्स कर लेंगे बढ़िया वाला बढ़िया से अच्छे से मिक्स हो चुका है इसको में एक मिट के लिए ढखके रख देंगे ताकि हमारी वेजिट के बाद में तो कमाल की खुश्बू आ रही है इसको हम थोड़ी दर के लिए फिर से ठक देंगे ताकि यह अच्छे से मिक्स हो जाएक दूसरे में यह देखिए कितना बड़िया दिख रहा है कलर भी फ्रेंस बहुत ही अच्छा आया है खुश्बू भी बहुत ही अच्छी आ हरी है बहुत ही इच्छा शादियों वाला बनाए है जैसे हम शादियों में खाते हैं यह जिस्विए म् रेस्टोंट समंगाते हैं बल्कुल वैसा बनाए इसफ्रेंस बढ़े आशानी से अप भर कि भीए है बढ़े आसाया हो गीः ने चेंदर पर धूसका है अनुज से चिकन सिजलर तो विए क्यांने जुक्त ह crochet